Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं college project app के बारे में। एक हमने ऐप क्रिएट किया है कॉलेज कनेक्ट के नेम से। आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको यूज़ कर सकते हो। ओके, तो मैं आपको सबसे पहले इस ऐप को शो करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे जो शो हो रहा है कॉलेज कनेक्ट में, इस पर क्लिक कर देता हूँ। ये हमारा ऐप का लोगो है। तो जैसे हम कॉलेज कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक स्प्लैश स्क्रीन ओपन हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन रन हो रही है एंड यहाँ पे हमारा शो हो रहा है कॉलेज कनेक्ट ऐप का नेम। ओके, एंड हम रिडायरेक्ट आ चुके हैं sign up and sign in page में। तो अभी हमें साइन अप पेज में हमारा जो भी डेटा है वो फिल करना होगा। तो मैं जल्दी से साइन अप पेज में अपना डेटा फिल कर देता हूँ। फुल नेम में मैं अपना नेम लिख देता हूँ एंड यहाँ पे हम ईमेल आईडी कोई भी दे देते हैं एंड यहाँ से आपको पासवर्ड एंटर करना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे पासवर्ड एंटर कर देता हूँ एंड यहाँ से आपको फ़ोन नंबर एंटर कर देना है। तो मैं फ़ोन नंबर भी दे देता हूँ अपना। ओके, एंड सेम आपको अगर लॉगिन here पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको साइन इन मीन्स कोई भी यूजर ऑलरेडी रजिस्टर है तो वो डायरेक्ट रिडायरेक्ट हो जाएगा साइन इन पेज में। ओके, एंड अगर कोई यूजर फर्स्ट टाइम आ रहा है तो उसको साइन अप पेज में उसको डेटा फिलअप करना पड़ेगा। एंड जैसे हम रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो ये जो डेटा है वो फायरबेस में चला जाएगा। ओके, तो ये जो college project app है, हमारे जो भी टीचर या फिर सर रहते हो तो उनको हम अपना डेटा दिखा सकते हैं कि जो भी यूजर आया, जो जो यूजर आया वहाँ पे हमारे जीमेल आईडी एंड पासवर्ड वहाँ पे शो होगा। ओके, तो मीन्स college project में हम हमारे जो भी यूजर रहेगा उसका डेटा हम शो कर सकते हैं। तो मैं अभी रजिस्टर पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे हमारे होम एक्टिविटी में। ओके, तो एंड जो भी हमने यहाँ पे रजिस्टर में डेटा फिल किए तो वो हमारा फायरबेस में इम्प्लीमेंट हो चुका होगा, मीन्स यहाँ वहाँ से रिट्राइव हो चुका होगा। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा ऐप का नेम शो हो रहा है, यहाँ पे इमेज स्लाइडर शो हो रहा है, मीन्स जो हमारा कॉलेज ऐप के फोटोज रहते हैं वो मैंने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है एंड यहाँ पे मैंने स्लाइडर को भी यहाँ पे यूज कर दिया है। ओके, तो मैं अभी सबसे पहले आपको नेविगेशन ड्रॉर में लेके चलता हूँ। तो जैसे मैं नेविगेशन ड्रॉर पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे आपको हमारा ऐप का लोगो है वो शो होगा, ऐप का नेम शो होगा एंड यहाँ पे आपकी जो भी कॉलेज की वेबसाइट है वहाँ पे उसका जीमेल आईडी प्रोवाइड कर सकते हो। ओके, एंड यहाँ पे आपको नीचे में रेटस, शेयर ऐप, इन दोनों का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो जैसे हम रेटस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने दो ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, app market and Google Play Store का। ओके, तो जैसे आप गूगल प्ले स्टोर पे क्लिक करोगे तो हम गूगल से इस ऐप को रेटिंग दे सकते हो। तो फिलहाल तो मैं अभी इसको कैंसिल कर देता हूँ। ओके, एंड जैसे हम शेयर ऐप पे क्लिक करेंगे तो जो भी हमारे सोशल मीडिया है वो यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। तो फिलहाल तो मैं इसको अभी कैंसिल कर देता हूँ। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे कॉलेज वेबसाइट, ये जो ऑप्शन है इसमें हमने हमारी जो कॉलेज है उसका वेबसाइट यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो जैसे हम कॉलेज वेबसाइट पे क्लिक करेंगे हमारा जो भी कॉलेज की वेबसाइट रहेगी उसमें हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हो हमारा कॉलेज का जो भी वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपना जो भी कॉलेज है उसकी लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो। अभी तो मैं अभी हमारे ऐप में चला आता हूँ, तो आप देख सकते हो अभी मैं अगेन हमारे ऐप में आ चुका हूँ। तो आई होप गाइस अभी आपको इस वेबसाइट के बारे में पता चला होगा, कॉलेज वेबसाइट का जो भी ऑप्शन है इसके बारे में भी पता चला होगा एंड नेविगेशन ड्रॉअर का पूरा फंक्शन अभी आपको समझ में आया होगा। ओके, अभी मैं इसको सबसे पहले क्लोज कर देता हूँ एंड अभी हम बात करते हैं वेबसाइट, ईआरपी, क्वेश्चन पेपर, ये जितने भी हमने यहाँ पे बटन इंप्लीमेंट किए उसको हम एक एक डिस्कस करते हैं। ओके, तो कोई भी अगर वेबसाइट पे क्लिक कर देता है तो जो भी हमारी कॉलेज की वेबसाइट रहेगी वही हमारी यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो चुकी है। तो अभी अगेन मैं हमारे ऐप में आ जाता हूँ एंड अभी मैं ईआरपी पे क्लिक कर देता हूँ। ईआरपी मीन्स क्या होता है, हमारे कॉलेज में एक ईआरपी करके एक फंक्शन है जिसमें जैसे हम लॉगिन करते हैं तो वहाँ से हम पेमेंट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक ईआरपी का ऑप्शन दिया है जहाँ से हम जो भी यूजर आएगा या फिर जो भी स्टूडेंट आएगा यहाँ से डायरेक्ट पेमेंट कर सकता है। तो जैसे ईआरपी पे कोई क्लिक करेगा तो यहाँ पे हमारा कॉलेज का ईआरपी का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, सबसे पहले इसको लोड होने देते हैं हम। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड जो भी हमारा कॉलेज का यूजर लॉगिन होता है यहाँ से ही होता है, तो इसलिए हमने यहाँ पे लिंक प्रोवाइड कर दिया है उस वेबसाइट की। तो अगेन हम हमारे ऐप में आ जाते हैं एंड यहाँ पे हमें क्वेश्चन पेपर का भी ऑप्शन शो हो रहा होगा। तो कोई भी यूजर अगर क्वेश्चन पेपर पे क्लिक कर देता है तो यहाँ पे उसे शो होगा फर्स्ट ईयर या फिर सीएससी। मीन्स सबसे पहले हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, first year, second year, third year, fourth year. Okay, तो अगर कोई फर्स्ट ईयर में है तो फर्स्ट ईयर पे जैसे कोई क्लिक करेगा तो फर्स्ट सेम, सेकेंड सेम इसके ऑप्शन उसके सामने ओपन हो जाएगा। तो मैं अभी सेकेंड सेम में हूँ इसलिए सेकेंड सेम पे क्लिक करके देखता हूँ। तो आप देख सकते हो अगर कोई यूजर सेकेंड सेम पे क्लिक कर देता है तो यहाँ पे जो भी उसके सब्जेक्ट है वो यहाँ पे शो हो जाएंगे, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ठीक है, मैकेनिक्स, इलेक्ट्रिकल, ये सभी उसके जितने भी सब्जेक्ट रहेंगे वो शो हो जाएंगे। यहाँ से वो सर्च बार में सब्जेक्ट को सर्च भी कर सकता है। तो मैं सबसे पहले एम टू आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने एम सर्च किया तो यहाँ पे एम टू ऊपर में आ रहा है। ओके, तो इसको मैं सर्च को क्लोज कर देता हूँ एंड अभी मैं ब्लैक बैक कर देता हूँ। अभी मैं फर्स्ट सेम पे क्लिक करके देखता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी शो हो रहा है। तो अगेन मैं यहाँ पे बैक कर देता हूँ एंड अभी मैं सीएससी पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं सीएससी पे क्लिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हो third sem, fourth sem, fifth sem, six sem, seven sem, eight sem, तो हमें जितने भी सेम है उनके सभी हमने क्वेश्चन पेपर यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दिया। तो मैं अभी सिक्स सेम पे क्लिक कर देता हूँ एंड जैसे मैं सिक्स सेम पे क्लिक करूंगा तो देख सकते हो यहाँ पे जितने भी सब्जेक्ट है वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो मैं अभी सबसे पहले डीपी पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम डीपी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा getting the content please wait.
तो आप देख सकते हो जैसे यहाँ पे डायलॉग फिनिश हुआ उसके बाद में हमारे सामने क्वेश्चन पेपर आ चुका है। तो इस तरीके से हमने फाइव टू फोर ईयर्स का यहाँ पे क्वेश्चन पेपर को इम्प्लीमेंट किया है। ये सब फायरबेस का ही कनेक्शन है, वहां से हमें सिर्फ एडिट एंड अपलोड करना होता है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे पूरे कम्प्लीटली क्वेश्चन पेपर यहाँ पे शो हो रहे हैं। अभी मैं इसको बैक कर देता हूँ। तो जैसे मैं बैक कर देता हूँ यहाँ पे सिक्स एम में आ चुका हूँ। तो इस तरीके से आप जो भी ईयर वाइज हमारे क्वेश्चन पेपर होते हैं वो यहाँ पे हम सेट कर सकते हो। तो आई होप गाइज अभी आपको क्वेश्चन पेपर का जो भी ऑप्शन है वो समझ में आया होगा। अभी मैं नोट्स पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं नोट्स पे क्लिक करूंगा, सेम हमने जैसे क्वेश्चन पेपर के लिए इम्प्लीमेंट किया, सेम हमने नोट्स के लिए भी प्रोवाइड कर दिया। फर्स्ट ईयर एंड सीएससी जो भी होता है, जैसे सीएससी में सभी सेम ओपन हो चुके हैं, फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेम सेकेंड सेम, तो सभी में हमने यहाँ पे नोट्स को इम्प्लीमेंट कर दिया है। तो सेम हम सिक्स सेम के लिए ओपन करके देखते हैं, कोई भी सब्जेक्ट पे हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम एफ ई पे क्लिक करेंगे तो जैसे हम एफ ई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो हो रहा है dialog getting the content please wait. तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा नोट शो हो रहा है। जो भी हमारे टीचर्स लोगों ने हमें नोट्स प्रोवाइड किए थे वो हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है, तो इसलिए यहाँ पे अच्छे से प्रॉपरली नोट शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप अपने जो भी फैकल्टी है उनके लिए यहाँ पे हम नोट्स को भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, वो भी फायरबेस से। ओके, तो ये आपको समझ में आओगा नोट्स का फंक्शन। अभी हम एप्टीट्यूड टेस्ट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो एप्टीट्यूड टेस्ट में क्या रहेगा, अगर कोई भी स्टूडेंट कंपनी के लिए प्रिपेयर कर रहा है तो उसके लिए वो जो इंटरव्यू होता है उनके लिए यहाँ से वो प्रिपेयर कर सकता है। तो जैसे अबाउट कंपनी में, तो जो भी हमारे कॉलेज में जित, तो जितने भी कंपनी हमें विजिट करके गई उस उनकी इंफॉर्मेशन हमने अबाउट कंपनी में डाल दी। जैसे हमारे कॉलेज में इन्फोसिस ने विजिट किया तो इसलिए हमने इन्फोसिस के बारे में जो भी हमारा इंफॉर्मेशन होता है इन्फोसिस के बारे में वो अबाउट कंपनी में हमने इम्प्लीमेंट कर दिया। सेम विप्रो में भी हमने इम्प्लीमेंट कर दिया है, तो getting the content please wait. तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी हमारा जो भी है डेटा शो हो रहा है फायरबेस से। तो ये तो है अबाउट कंपनी के बारे में। एप्टीट्यूड में क्या है, तो जो भी क्वेश्चन होते हैं एप्टीट्यूड के वो हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है। तो मैं आपको कॉग्निजेंट पे क्लिक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सभी जो भी है यहाँ पे हमने यहाँ पे क्वेश्चन एप्टीट्यूड के इम्प्लीमेंट कर दिए। तो मैं यहाँ से भी बैक चला जाता हूँ। ये तो हुआ एप्टीट्यूड का सेक्शन। अगेन मैं आपको अभी अमेज़न पे क्लिक करके दिखा देता हूँ जो भी अमेज़न के एप्टीट्यूड के क्वेश्चन होते हैं। तो जैसे मैं अमेज़न पे क्लिक कर देता हूँ तो हमारे सामने यहाँ पे शो होगा डायलॉग वही getting the content please wait का, एंड हमारे सामने जो भी एप्टीट्यूड के क्वेश्चन रह गए अमेज़न के वो यहाँ पे शो हो जाएगी। ओके, तो अभी मैं बैक स्पेस कर देता हूँ, मीन्स बैक कर देता हूँ। तो जैसे हम बैक करेंगे अगेन हमारे एप्टीट्यूड टेस्ट के सेक्शन में आ जाएंगे। अभी मैं बैक कर देता हूँ तो आप देख सकते हो एप्टीट्यूड के बाद हमारे सामने टेक्निकल का ऑप्शन है। तो सेम टेक्निकल में हमने प्रोवाइड पीडीएफ किए। अगर जैसे विप्रो पे कोई क्लिक कर देता है तो जो भी टेक्निकल क्वेश्चन है विप्रो के तो वही हमने पीडीएफ में इसको प्रोवाइड कर दिए। ओके, तो सेम आप भी कर सकते हो, जो भी आपके कॉलेज में कंपनी विजिट कर दिए उसके आप एप्टीट्यूड के, अबाउट कंपनी के, टेक्निकल के जो भी क्वेश्चन रहेंगे उसको आप प्रोवाइड कर सकते हो इन सेक्शन में। तो ये तो हुआ अबाउट कंपनी, एप्टीट्यूड, टेक्निकल के बारे में। अभी हम बात करते हैं टेस्ट के बारे में। अगर कोई यूजर टेस्ट पे क्लिक कर देता है तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे हेक्सावेयर, टीसीएस, कॉग्निजेंट, विप्रो। मीन जो भी हमारे कॉलेज में कंपनी विजिट किए उसके हमने एक एक क्विज क्रिएट कर दिए। जैसे टीसीएस के हमने यहाँ पे कुछ क्वेश्चन इंप्लीमेंट कर दिए, ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पे हमने इंप्लीमेंट किए। ओके, तो जैसे हमने टीसीएस पे क्लिक किया तो यहाँ पे हमारी क्विज एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है एंड अभी हम इस ट्वेंटी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर कोई यूजर, तो मैं इसको सबसे पहले साइड कर देता हूँ। तो अगर कोई यूजर यहाँ पे ट्वेंटी एट पे क्लिक कर देता है तो उसको शो होगा रॉन्ग, क्योंकि यहाँ हमारा आंसर रॉन्ग है एंड हमारा स्कोर भी इंक्रीज नहीं होगा। ओके, तो हम ये आप देख सकते हो ये हमारा आंसर करेक्ट था इसलिए हमारा स्कोर जो है वन है। तो ऐसे वो कोई भी यूजर या फिर जो भी स्टूडेंट है प्रिपेयर कर रहा है वो ये क्विज एप्लीकेशन को यूज कर सकता है एंड अपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकता है। ओके, तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे एक एक अटेम्प्ट कर रहा हूँ जो भी हमारे क्वेश्चन है, नेक्स्ट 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 एंड कोई भी यूजर क्विट भी कर सकता है। तो मैं नेक्स्ट नेक्स्ट, तो जैसे कोई नेक्स्ट करेगा तो आप देख सकते हो हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन ओवरऑल हो चुके हैं। तो इसलिए यहाँ पे शो हो रहा है correct answer four and wrong answer sixteen, क्योंकि हमारे टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन थे इसलिए हमें करेक्ट आंसर फोर शो हो रहा है एंड रॉन्ग आंसर सिक्सटीन शो हो रहा है एंड फाइनल जो स्कोर है हमारा फोर है। ओके, एंड अभी हम रिस्टार्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे हम रिस्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो जो भी हमारे कंपनी रहेगी एक एक यहाँ पे शो हो जाएगी, जैसे हेक्सावेयर, टीसीएस, कॉग्निजेंट, तो ये सभी हमें शो होने लग जाएगी। ओके, तो मैं अभी बैक कर देता हूँ। तो जैसे हम बैक करेंगे तो यहाँ पे अगेन हमारे सामने ये पेज ओपन हो जाएगा about company, aptitude, technical and test का। तो अगेन मैं अभी बैक कर देता हूँ एंड हमारे ऐप में आ जाते हैं। तो आप देख सकते हो ये तो हुआ एप्टीट्यूड टेस्ट का सेक्शन। तो आई होप अभी आपको ये पास सेक्शन अभी आपको समझ में आया होगा। अभी मैं कैलकुलेटर पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं कैलकुलेटर पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आप कोई भी फंक्शन कर सकते हो कैलकुलेटर की मदद से, मीन्स कोई भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। ओके, तो मैं इसको कम्प्लीटली इसको एक एक करके रिमूव कर सकता हूँ, कम्प्लीटली इसको रिमूव कर सकता हूँ। इसमें हम मल्टीप्लिकेशन भी इजी कर सकते हैं या फिर कोई भी चीज़ कर सकते हो। मैं इसी पे क्लिक कर देता हूँ, ये कम्प्लीटली क्लियर हो जाएगा। जैसे नॉर्मल या फिर साइंटिफिक कैलकुलेटर होता है वो यहाँ से हम कर सकते हो। जैसे हम साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू यहाँ से देखेंगे तो साइन फोर्टी फाइव, साइन फोर्टी फाइव होता है zero point seven zero seven one. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कम्प्लीटली अच्छे से शो हो रहा है। तो मैं अभी इसको ऐसे कर देता हूँ, मीन्स कम्प्लीटली क्लियर कर देता हूँ एंड बैक अभी कर देता हूँ। आई होप अभी आपको कैलकुलेटर का फंक्शन समझ में आया होगा। अभी हम लोकेशन का सेक्शन देखते हैं। तो लोकेशन सेक्शन में हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी हमारी कॉलेज का लोकेशन रहेगा वो शो होने लग जाएगा। एंड रिजल्ट सेक्शन में हमने एक जैसे कॉलेज वेबसाइट में, जैसे वेबसाइट पे कोई क्लिक करता है तो हमारी कॉलेज की वेबसाइट ओपन होती है। सेम यहाँ पे रिजल्ट पे कोई क्लिक करता है तो रिजल्ट की जो वेबसाइट होती है वो ओपन हो जाएगी। तो ये जो सेक्शन है आपको I hope अभी आपको समझ में आएगा लोकेशन एंड रिजल्ट का। अभी हम डिस्कस करते हैं लास्ट सेक्शन का, फैकल्टीज एंड डेवलपर का। तो जैसे कोई फैकल्टीज पे क्लिक करेगा तो उनके सामने जो भी फैकल्टीज मेंबर है, मीन्स जो भी हमारे सीएससी डिपार्टमेंट के जितने भी फैकल्टीज है उनके हमने यहाँ पे इमेज, नेम एंड उनका प्रोफेसर जो भी है वो यहाँ पे हमने शो कर दिया है। ओके, तो इस तरीके से आप अपने कॉलेज के जो भी फैकल्टीज रहेंगे उनका डेटा यहाँ पे आप शो कर सकते हो। मैं अभी बैक कर देता हूँ एंड लास्ट आपको एक सेक्शन दिखा देता हूँ डेवलपर्स का। तो जैसे कोई डेवलपर पे क्लिक करेगा तो आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी डेवलपर रहेंगे, मीन्स जिसने जिसने ये ऐप क्रिएट किया उनकी इमेज एंड नेम एंड जो भी उनकी प्रोफाइल रहेगी, मीन्स लिंक्डइन, फेसबुक, गिटहब, इनकी लिंक हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया। मीन्स जो भी हमारे ऐप के डेवलपर रहेंगे इस सेक्शन में हमें शो हो जाएंगे। तो I hope guys अभी आपको कम्प्लीटली ऐप के बारे में पता चल गया होगा कि sign up page, sign in page, splash screen, slide bar, जो भी कॉलेज की वेबसाइट रहेगी वो कैसे क्या इंप्लीमेंट हमने यहाँ पे अच्छे से शो की है। तो अगर इस एप्लीकेशन को आपको क्रिएट करना है तो मेरे से आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो इसकी कॉस्ट रहेगी 5000 अगर आपको ये ऐप क्रिएट करना है तो, एंड अगर आपको इस ऐप का Source Code चाहिए तो इसके कॉस्ट रहेगी 4000। तो आपको ये ध्यान में रखना है, ये कम्प्लीटली यूनिक ऐप है, इसके जैसे आपको कहाँ पे भी आपको ऐप देखने के लिए नहीं मिलेगी क्योंकि ये हमने खुद क्रिएट की है इस एप्लीकेशन को। ओके, एंड इस ऐप को आप College Project के इसमें आप इजीली अच्छे से शो कर सकते हो क्योंकि ये आपके कॉलेज को अच्छे से रिप्रेजेंट करेंगे। आप यहाँ पे क्वेश्चन पेपर, खुद के नोट्स जो भी कॉलेज के रहेंगे वो शो हो जाएगी। तो आपको काफ़ी अच्छा ये प्रोजेक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ओके, तो अगर आपको कांटेक्ट करना होगा मेरे से तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर या फिर जीमेल आईडी आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, उससे आप कांटेक्ट कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलता है अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।